भारत ने लश्कर ए तैयबा प्रमुख हाफ़िज़ सईद को प्रत्यर्पित करने के लिए पाकिस्तान से औपचारिक तौर पर गुजारिश की है। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने शुक्रवार को इसकी पुष्टि की है कि भारत ने कुछ दिन पहले इस संबंध में पाकिस्तान को चिट्ठी भेजी है। पाकिस्तान ने भारत की गुजारिश मिलने की बात को स्वीकार किया है और कहा है कि दोनों मुल्कों के बीच प्रत्यर्पण से जुड़ा कोई करार नहीं है। गुरुवार को खबर आई कि भारत ने हाफ़िज़ सईद को भारत प्रत्यर्पित करने के लिए पाकिस्तान से औपचारिक तौर पर गुजारिश की है। शुक्रवार को भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने इसकी पुष्टि की और संवाददाताओं से बात करते हुए कहा कि कुछ दस्तावेजों के साथ हाफ़िज़ सईद को भारत प्रत्यर्पित करने के लिए सरकार ने कुछ दिन पहले पाकिस्तान सरकार को चिट्ठी भेजी है। उन्होंने कहा, वो भारत में कई मामलों में वांटेड हैं। इस संबंध में हमने पाकिस्तान सरकार से संबंधित साक्ष्यों के साथ एक विशेष मामले में सुनवाई के लिए हाफ़िज़ सईद को भारत को प्रत्यर्पित करने की अपील की है। उन्होंने कहा, जिस मामले में वो वांटेड हैं, उसे लेकर हम समय समय पर मुद्दा उठाते रहे हैं। ये अपील अभी हाल ही में की गई है।